नमस्कार, मैं हूं नेहा बेनीवाल और आप देख रहे हैं हलचल इंडिया, बेबाक खबर तेज असर। आइए शुरू करते हैं आज की खबरें। शामली जनपद के प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर आरपी सिंह ने देहरादून जाते समय फतेहपुर स्थित रेस्टोरेंट के निकट गोली मारकर आत्महत्या कर ली।
सहारनपुर के फतेहपुर थाना क्षेत्र स्थित डिलाइट एम्ब्रोस रेस्टोरेंट के निकट रात के समय बलेनो कार सवार शामली निवासी डॉक्टर आरपी सिंह ने अपनी पत्नी के साथ देहरादून जाते समय लाइसेंसी रिवॉल्वर से गोली मारकर आत्महत्या कर ली। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि बीती रात रेस्टोरेंट पर रुकने के बाद उनकी पत्नी वॉशरूम गई थी, तब तक डॉक्टर आरपी सिंह बाहर ही घूमते रहे। इस दौरान डॉक्टर आरपी सिंह और उनकी पत्नी कभी गाड़ी में बैठे तो कभी गाड़ी से बाहर उतरकर बात कर रहे थे। 9:20 के लगभग मृतक रेस्टोरेंट से 10 मीटर आगे गया और स्वयं की लाइसेंसी हथियार से गोली मारकर आत्महत्या कर ली। पूछताछ में डॉक्टर की पत्नी ने बताया कि वे अपने जो देहरादून में है वीकेंड पर जा रहे थे। रास्ते में मृतक को बेचैनी हुई तो वे रेस्टोरेंट पर ही रुक गए। 20 मिनट बाद क्या बात हुई इस पर पत्नी ने बताया कि वो कह रहे थे कि उनकी गाड़ी नहीं चलाई जाएगी, तो उनकी पत्नी ने कहा कि वह देहरादून से अपने भाई को बुला लेते हैं। सीसीटीवी कैमरे में दोनों बार बार गाड़ी में बैठते उठते नजर आ रहे हैं। मृतक काफी बेचैन लग रहा था। पत्नी ने भी बताया कि किसी मरीज को लेकर शायद कोई बात हो। पत्नी ने भी बताया कि शायद पुलिस ने डॉक्टर के शव को घटनास्थल से कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। पुलिस ने डॉक्टर के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। स्वास्थ्य की जांच पड़ताल के संबंध में अन्य प्रक्रियाएं शुरू कर दी गई हैं। शामली स्टाफ द्वारा बताया गया कि रोज की तरह डॉक्टर साहब और उनकी पत्नी ओपीडी मरीज को चेक किया। उसके बाद शाम को 7 बजे वह देहरादून के लिए निकल गए। वहीं दूसरी ओर बताया जा रहा है कि डॉक्टर साहब की पुत्री गुड़गांव में अच्छी कंपनी में जॉब करती है।
अचानक से।
कुछ नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, ठीक ठाक ओपीडी करी कल दोनों ने ओपीडी टाइम, और 7 बजे करीब गए इधर को कल की ओपीडी टाइम मैडम का भी ऐसा तो कुछ नहीं। अगर ऐसा कुछ लगता तो फिर क्या देखे ओपीडी टाइम वही 4-5 बजे रूटीन वाला वो था, कोई ऐसा वो नहीं था।
तो
अगर ऐसा होता तो हमें कुछ लगता। 6:45 के करीब वो गाड़ी लाए, फिर हमारी ड्यूटी खत्म हो गई थी, रात में 7 बजे करीब चले गए। हमें 10:30 के बाद पता चला।
अच्छा।
एक गुड़िया उनकी, वो गुड़गांव में जॉब करती है। नहीं डॉक्टर नहीं, वो कुछ और कंपनी में अच्छी, मतलब उसने ये तो शायद मुझे याद नहीं, पर वो भी अच्छी जॉब करती है, मतलब किसी तरह की कोई कमी नहीं है। वो भी इतनी अच्छी जॉब पे है, डॉक्टर साहब भी मैडम भी दोनों डॉक्टर हैं, कोई किसी तरह का तनाव नहीं, कोई वो नहीं। ओपीडी टाइम भी बहुत अच्छी हुई है, कोई वो नहीं।
शामली के गढ़ी पुख्ता क्षेत्र के गांव जधेड़ी में एक युवक की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर जांच पड़ताल शुरू कर दी।
शामली के गढ़ीपुख्ता थाना क्षेत्र के गांव जंधेड़ी में देर रात एक युवक की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई, जिसकी सूचना थाना गढ़ीपुख्ता पुलिस को दी गई। गढ़ीपुख्ता पुलिस पर सीओ मौके पर पहुंचे और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। वहीं पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार गढ़ीपुख्ता थाना क्षेत्र के गाँव जंधेड़ी निवासी ऋतिक पुत्र जोगेंद्र की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। मृतक युवक के पिता जोगेंद्र ने बताया कि वह राजमिस्त्री के पास दिहाड़ी मजदूरी किया करता था, जो शनिवार 2 बजे कस्बा गढ़ीपुख्ता में मोटरसाइकिल की सर्विस कराने के लिए गया हुआ था। समय ज्यादा होने पर ऋतिक को तलाश करना शुरू कर दिया गया तो उसका भतीजा अभिषेक, राजकुमार भाई और उसका लड़का शुभम ऋतिक को तलाश करते हुए राजबाहे से थोड़ा आगे जंगल में नरेश पुत्र मुख्तियार सिंह के ट्यूबवेल पर पहुंचे तो ऋतिक मृत अवस्था में पड़ा हुआ मिला। पिता का आरोप है कि ऋतिक को गांव के अनुज पुत्र बलराम व प्रिंस पुत्र गोपाल ने हत्या कर वहीं ट्यूबवेल के पास जमीन पर डाल रखा था और उन्हें देखकर दोनों ईख के खेत में भाग गए। पिता जोगेंद्र का आरोप है कि उनके लड़के ऋतिक के प्रिंस और अनुज ने हत्या की है, जिसके बाद वह ऋतिक को शामली अस्पताल लेकर गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया, जिसकी सूचना थाना गढ़ीपुख्ता पुलिस को दी गई। आरोपियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की मांग की गई है। वहीं सीओ विजेंद्र सिंह भड़ाना ने बताया कि परिजनों ने 2 लोगों के खिलाफ तहरीर देकर मुकदमा पंजीकृत कराया है। फिलहाल मामला संदिग्ध प्रतीत हो रहा है। जो भी तथ्य सामने आएंगे उसके आधार पर जांच पड़ताल की जाएगी।
लगता था
मेरा बेटा लगता, मैं चाची हूँ उनकी। भाई बच्चे हैं, दुश्मनी तो बैर किसी से नहीं था। दिहाड़ी मजदूरी वाला बच्चा था, ठीक, मजदूरी राजमिस्त्री के साथ करता था। घर से गाड़ी की सर्विस खातिर पैसे लेके सर्विस करवाने को निकला है वो जी।
गढ़ी बुक्का जी
वहाँ से बंदा वहाँ पता नहीं सर्विस करा पाया या नहीं करा पाया, ठीक है। वो पता लग रहा है दोबारा जब शाम हो गई है तो ये पता लग रहा है कि भाई ढूंढने में घर के सदस्य ढूंढने लगे अपना भाई, माँ अपनी बच्चा सभी ढूंढते हैं, ठीक। शाम हुई, अपने बच्चों को ढूंढने निकले, बच्चा कहीं नहीं मिला। फिर कहीं से सूचना मिली कि तुम्हारा बच्चा वहाँ पड़ा है, ठीक है।
जी।
और भाई जो लड़का वहाँ मिला है उसका नाम क्या बताया गया है?
अनुज अनुज केस हो गया।
अनुज, बलराम का लड़का सुपुत्र अनुज और प्रिंस, ये दो बंदे उस मिट्टी के बंदे हमारे मृत्यु के मौजूद थे ये लोग, ठीक है
दूसरे लड़के का नाम बता प्रिंस है। तो जो वो बाइक से गया था लड़का आपके यहाँ से, कैसे गया था?
जी। बाइक से चल के गया था, चला के लेके गया था, सर्विस करवाने स्पेशल गया था।
बाइक कहाँ से मिली फिर? बाइक कहाँ पे?
बाइक उसके पास से मिली, उसके पास से बाइक मौजूद मिली है, बाइक गिरी हुई मार के बैठा रखे थे स्पेशल।
तो आपने थाने में तहरीर वगैरह दी कुछ?
नहीं थाने में तहजीब वगैरह लगा रखे इन्होंने।
हमारा बच्चा नहीं ना, 2 बजे से गायब था वो।
कब से गायब था आपका बच्चा? कब से गायब था आपका बच्चा? कल।
हाँ, उसे लेके पहले सर्विस कर, मैंने कहा सर्विस करवा ला गाड़ी की, तो सर्विस को ले गया और सर्विस फिर आया नहीं वो, उधरी से उधरी ले गए, फिर पता नहीं कहाँ ले गए कहाँ नहीं।
तो कैसे पता लगा? कौन लेके गया था?
ये गांव के लड़के हैं,
क्या नाम है उनका?
उनका बलराम का है, एक गोपाल का है,
तो पहले भी कुछ इन साथ हुई थी उनकी लड़ाई वड़ाई हुई?
ना कभी कुछ नहीं हुआ,
तो आपको कैसा पता लगा कि आपका लड़का वहाँ पे है?
वो साथ रहते थे बस।
किस टाइम की बात है?
कल वो बस शाम को ही टाइम ले गए, जहाँ भी ले गए थे 4-1 बजे से ले गए थे। 4 बजे वो यहाँ आ गया था घर पे, पर घर नहीं आने दिया उसे, बाहर ही बाहर ले जा लिए।
मौत की मरतक का कब पता लगा आपको जब मर?
हमें तो 7 बजे ढूंढने निकले कि मेरा बच्चा अभी तक आया क्यों नहीं, इतनी टाइम तक सर्विस नहीं होती गाड़ी की।
रात को हम घर पे गए थे, मेरा भाई 2 बजे करीब गाड़ी लेके गढ़ी गया था जी सर्विस कराने गाड़ी की। तो उसके बाद हम पापा कहने लग गए कि इतनी इतनी देर होगी सर्विस में, तो आया क्यों नहीं। फिर 8 बज गए, हम सारे निकल गए घर से ढूंढने के लिए। तो यहाँ पे आए हम, यहाँ पे 2 बंदे खड़े थे, वो बता रहे थे कि तुम्हारा भाई वहाँ पे है। तो हम यहाँ पे आए तो हमारा भाई यहाँ पे डेथ पड़ा था और 2 लड़के थे वो यहीं पे खड़े थे और हमें देख के भाग गए थे।
दो लड़के कौन थे जिन्होंने आपको बताया कि?
जी एक का नाम तो प्रिंस है जी, एक का नाम अनुज है
तो आपको क्या लगता है किस वजह से मौत हुई उनकी?
जी। ये तो मुझे पता नहीं, पर मुझे तो इतना पता हुआ कि उसी ने
जब उसके मोर्चे पे वही मिले तो वही है ना उसका रीति।
क्या नाम था लड़के का मरने वाले का?
मरना ऋतिक है जी।
अच्छा, करता क्या था वो?
जी वो मजदूरी करता था।
क्या है कि?
मुजफ्फरनगर के शुक्रताल के निकटवर्ती गांव फिरोजपुर स्थित गौशाला में चारा न मिलने से गुस्साए गौसेवक ने सैकड़ों गोवंशों को विकासखंड कार्यालय में घुसा दिया।
प्रदेश की योगी सरकार के द्वारा गौशालाओं की स्थापना कराकर निराश्रित व बेसहारा गोवंश को संरक्षण प्रदान किए जाने का प्रावधान है। सरकारी गौशालाओं के अलावा सार्वजनिक गौशालाओं में भी सरकार द्वारा निराश्रित गोवंशों के लिए चारे व चिकित्सा की व्यवस्था किए जाने की दावे किए जाते हैं, किंतु गोवंश के सेवा व संरक्षण के नाम पर बड़ी रकम का बंदरबांट किया जा रहा है। गोवंश के चारे के नाम पर एक बड़ी रकम को हड़पने का मामला प्रकाश में आया है। भूखी गाय की दुर्दशा से खिन्न होकर गुस्साए गौ सेवक ने सैकड़ों गाय के झुंड को रविवार को मोरना स्थित बीडीओ कार्यालय परिसर में घुसाकर शासन प्रशासन के सभी दावों की पोल खोल कर रख दी। गौ सेवक ने ग्रामीणों से गौ सेवा करने की गुहार लगाते हुए उप जिलाधिकारी पर भी गंभीर आरोप जड़ दिए। मुजफ्फरनगर जनपद के मोरना विकास खंड कार्यालय परिसर में जो मंजर पेश आया है वह शासन प्रशासन की कथनी करनी के अंधेरों से पर्दा उठा रहा है, जहां बेबस बेसहारा सैकड़ों गाय का झुंड इधर उधर भटक रहा था। भूखी प्यासी गायें घास के तिनकों को जमीन पर तलाश कर रही थी। दरअसल मामला शुक्रताल के निकटवर्ती फिरोजपुर गाँव से जुड़ा है, जहाँ स्थित सतगुरु महर्षि शाही परमहंस जी महाराज गौशाला में कार्यरत गौ सेवक हरलाल ने बताया कि गौशाला में 200 के लगभग गायें हैं। चारा न मिलने पर उन्हें चारे के लिए जंगल में ले जाना पड़ता है, जहां किसान अपने खेतों में गायें घुसने नहीं देते तथा बड़े झुंड को भी देखकर लाठी डंडों से मारपीट कर उन्हें भगा देते हैं। ऐसे में भूखी गायें तड़प कर मर जाती हैं, इससे तो बेहतर उन्हें मुक्त कर दिया जाए। इस संबंध में फिरोजपुर गांव के पूर्व प्रधान नेमपाल सिंह ने बताया कि पिछले एक वर्ष से गौशाला प्रबंधन को गोवंश के चारे का पैसा नहीं मिल पा रहा। चारे की व्यवस्था न होने के कारण गाय को जंगल में चरने के लिए ले जाया जाता है। पैसे की व्यवस्था हो जाने पर गौशालाओं में ही गायें रहेंगी। उप जिलाधिकारी जानसठ ने प्रबंधन को 2 दिन में पैसा देने का आश्वासन दिया है। बताया जा रहा है कि गाय के चारे के लिए प्रतिदिन 30 रुपए की रकम प्रशासन द्वारा देने का प्रावधान है। 200 गाय के लिए चारे के लिए प्रतिदिन 6,000 तथा महीने में 1,80,000 तो वर्ष में 21,60,000 की व्यवस्था होनी है। आरोप है कि गोवंश के चारे के नाम पर बड़ा खेल किया जाता है। खंड विकास अधिकारी मोरना राम आशीष ने बताया कि यह प्राइवेट गौशाला है। वेरिफिकेशन ब्लॉक कार्यालय से होता है और पशु चिकित्सक की रिपोर्ट के आधार पर उनके द्वारा वेरिफिकेशन किया जाता है। ब्लॉक से गौशाला के लिए भुगतान नहीं किया जाता है।
चुगाने के लिए भेज रखी चुग रही है, पहले खादर चुग रही थी, अब यहाँ तो गलत ले जा रहे हैं ना, हमने मना करी इसे।
जी। तो इन्हें तो ब्लॉक में ले जा रहे हैं लोग, क्यों क्यों मना करी?
क्यों मना करी? वहीं चुकाओ जहाँ है वहीं अपना घुस गिरा, जहाँ चुग जहाँ जांच का एक साल से पैसे नहीं आया जी, इसमें साल भर बाद ही आता है।
अच्छा, जांच का क्या मामला है?
तो SDM साहब की जांच साइन होने दो,
तो एक साल से कैसे खिला रहे थे फिर?
बस खुला चुका मैं कुछ भुस्सा उस्सा खुला मैं जी अपना
एक साल से पैसा नहीं है
पैसा नहीं, एक साल बाद ही आवे जी पैसा, ऐसा साल ही ऐसा है।
तो फिर इतने इतने कैसे व्यवस्था, इतने कैसे हो?
बस कर रहे हैं हम जैसे भी कुछ कर रहे हैं, जैसा भी कुछ अपना का टाइम काट रहे हैं जी।
लेकिन ये लोग तो कह रहे हैं कि भूखी है और गाय भी भूखी है।
कौन कह रहा बुक्की, हम रोज बुक्की को बुक्की कहाँ आ रही चुगा, सब चुक के नहीं आ रही सारी दुनिया के। हम पहले से नहीं चुगा रहे, आज से चुगा रहे
अच्छा, आप उसके संरक्षक हो?
नहीं सर। नक्शे तो वही है, मैं तो वैसे ही आप सेवा में ही, हम तो वैसे ही देखभाल में, हमारा कुछ नहीं है, मालिक वही है, मालिक वेदपाल है वो रहा, कहाँ वेदपाल मालिक वो रहा।
कौन है मालिक?
गाय तो हमने ये क्या नाम है ये लेके आया है बेचारा, हमने तो अपनी तरफ से कुछ नहीं करा था। मैंने कहा भाई रोक ले, 3 दिन का उन्होंने टाइम दे रखा है SDM साहब ने।
अच्छा।
मैं कहा भाई चलो भाई अपना 3 दिन के रुक जाऊंगी।
अच्छा, रजिस्ट्रेशन आपके नाम से है यहाँ पे गाय का?
हाँ जी।
अच्छा, कितनी गाय का रजिस्ट्रेशन करा आपने?
गाय तो अब करीबन 200 करीब है।
अच्छा, पहले कितनी थी?
पहले कुछ कम थी, पहले तो 50-60 थी, फिर ये छोटी हुई है सब क्या नाम है करीबन 150 के करीब।
अच्छा,
कब से पैसा नहीं मिला आप?
पिछले साल से पैसा नहीं मिला और अब भी पीछे कोई होता जा रहा, पीछे कोई होता जा रहा।
तो ये भोजन कहाँ से मिल रहा है? भूखी मर रही गाय
बस चुगा रहे जी अपना घुमा फिरा ले इधर उधर, थोड़ा बहुत वहाँ क्या डाल देते हैं जो भी है जो मामा डालता है,
कहाँ चुगा रहे हो? अच्छा,
तो
अन्य सब तो घुमाते हैं
कहाँ चुका रहे हैं आप ये गाय?
खादर में,
खादर में।
अभी
गौशाला में रखते आप?
गौशाला में नहीं रखते जी, शाम को आ जाए कभी कभी।
कभी कभी।
हाँ।
SDM साहब ने क्या आश्वासन दिया?
SDM साहब ने यहाँ बुलाया था, इनको यहाँ के यहाँ बुलवा लो, यहाँ आ गई।
अच्छा, ये 5 लाख रुपए की बात आई कि SDM registration के लिए मांग रहे हैं, ये क्या बात है?
टीन पीन डाल रखी, ऐसा तो कुछ नहीं
ऐसा है नेपाल प्रधान ने बताया।
है।
मामला ये है जी, मतलब ये 200 गायें हैं यहाँ से, मतलब गौशाला में जो फिरोजपुर शुक्रतार में लगती है, और इनका जो मालिक है मतलब ये वेदपाल जी है। और इन्होंने हमें बोला कि गवर्नमेंट इनके मतलब 22 रुपये पर डे देती है। हमने कहा भाई मतलब कम से कम इनका आधा खुआ दे करो।
आधा मतलब गौशाला में लगा दे करो, तो वहाँ पे मतलब कुछ नहीं मिला।
आज आप यहाँ क्यों लेके आए यहाँ वीडियो?
आज हम मैंने लेकर आया, मैं वहाँ से परेशान हो गया, मतलब बच्चे भी वहाँ से मर रहे हैं, 2-4 गाय वहाँ सड़ी हुई पड़ी हैं। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो मतलब आप वहाँ से जाके देखिएगा गौशाला में। मतलब गौशाला में मैं मतलब अभी मतलब पहले रविवार को लेकर आया था, आज मुझे 9 दिन हो लिए और खोले में पूरे में आग लगी पड़ी, यहाँ पे कोई घास नहीं है और गौशाला में कोई इंतजाम नहीं है।
अच्छा, गौशाला में रखते गए आप?
मैंने इन्हें कहा भाई इंतजाम करो कि गवर्नमेंट के यहाँ से पैसा नहीं आ रहा है, SDM साहब मतलब जो है 5 लाख रुपए मांग रहे हैं
किस बात के मांग रहे?
अब फाइल पास करने के।
तो अब ये गाय भूखी मरी, इनका क्या होगा?
ये गाय भूखी मर रही हैं तो इसका तो मतलब योगी जी और मोदी जी जानेंगे। मैं तो इनकी सेवा करता हूँ, मैं इनकी सेवा कर सकता हूँ, मैं हत्या होती नहीं देख सकता।
कितनी गाय मर गई होंगी?
गायें कम से कम बता रहा मैं, इनमें 40-45 गाय मर चुकी और 2 बिल्कुल मरो पड़ी हैं जो लंबे सांस ले रही हैं।
कोई डॉक्टर वगैरह जहाँ गौशाला में कोई?
गाँव कोई नहीं, जो डॉक्टर मैंने मंगवाया, एक बच्चा बीमार हो गया था, वो एक मतलब वहीं पर मतलब उस पर जो समनदास के बराबर में है कोई भुक्कड़ी का लमड़ा है, वो लोकल का डॉक्टर है, उस पर मैंने रात इंजेक्शन लगवाया, सुबह मैंने फिर बुलवाया तो वो वहाँ पर आ नहीं पाया।
अभी तो मैं अभी आपसे ही पता चला है और इसमें एक्चुअल में वो प्राइवेट गौशाला है और जनहित के नाम पर उन्होंने खोल रखा है। यहाँ से केवल डॉक्टर साहब, उसके बाद यहाँ से ब्लॉक से वेरिफिकेशन उनका जाता है और पेमेंट यहाँ से नहीं होता है, पेमेंट उनका डायरेक्ट होता है विभाग से। तो यहाँ से कोई उनकी पेंडेंसी मेरे ख्याल से नहीं है कि कोई ऐसा इशू है कि जो ब्लॉक से उनका काम नहीं किया गया है। ठीक है।
मुजफ्फरनगर जनपद के चरथावल स्थित नगला राई में खत्मे बुखारी शरीफ कार्यक्रम का आयोजन हुआ।
मुजफ्फरनगर जनपद के चरथावल विकासखंड के गांव नगला राई स्थित लड़कियों के शिक्षण संस्थान जामिया आयशा सिद्दीका बलील बनात में एक दिवसीय खत्म बुखारी शरीफ कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में हजारों की संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया। दरअसल मुजफ्फरनगर जनपद के चरथावल विकासखंड के गांव नगला राई स्थित एक दिवसीय खत्म बुखारी शरीफ कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में हजारों की संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम में धार्मिक विद्वानों मौलाना मुफ्ती सैयद मोहम्मद अफवान मंसूरपुरी, शेखुल हदीस विशेष अतिथि के रूप में शामिल हुए। कार्यक्रम की अध्यक्षता हाफिज मोहम्मद फुरकान असदी व संचालन मौलाना मोहम्मद एहसानुल हक कासमी व मौलाना मोहम्मद मूसा कासमी ने संयुक्त रूप से किया। इस अवसर पर जामिया से स्नातक करने वाली 65 छात्राओं को प्रमाण पत्र व पुरस्कार प्रदान किए गए। इस अवसर पर मुफ्ती मोहम्मद अफवान मंसूरपुरी ने बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस का पढ़कर बुखारी शरीफ को पूरा कर शिक्षा प्राप्त करने पर जोर देते हुए कहा कि बिना शिक्षा के इंसान बिल्कुल अधूरा रहता है। उन्होंने कहा कि ज्ञान के बिना मनुष्य पूर्ण अपूर्णता की स्थिति में नहीं हो सकता है और कोई भी इसका लाभ नहीं उठा सकता है। प्रसिद्ध धार्मिक विद्वान हजरत मौलाना अब्दुल सत्तार बुढ़िया हरियाणा ने लोगों से पवित्र पैगंबर की सुन्नत के अनुसार जीने और जीवन के सभी क्षेत्रों में पवित्र पैगंबर मोहम्मद साहब के उदाहरण का पालन करने का आग्रह किया। जमीयत उलमा हिंद के जमीयत यूथ क्लब के सचिव मौलाना अहमद अब्दुल्ला ने भी युवाओं से ड्रग्स और हर तरह के नशे और अन्य बुराइयों से दूर रहने और सामान्य जीवन जीने का आग्रह किया। प्रमुख वक्ता मौलाना सालिम अशरफ कासमी देवबंद ने धर्म और आधुनिक शिक्षा के ज्ञान के महत्व पर जोर देते हुए कहा कि इस दुनिया और उसके बाद की भलाई इस तथ्य में निहित है कि हमें बच्चों को दोनों तरह से शिक्षित और मार्गदर्शन करने की आवश्यकता है। अंत में मौलाना एहसान कासमी ने शिक्षा और अन्य कार्यों की वार्षिक रिपोर्ट पेश की।
मासूम मखलूक हैं। लेकिन जब उन्होंने यूं कहा नानु नुसब्बिहु व नुक़द्दिसु लक, ऐ अल्लाह आप नई मखलूक क्यों पैदा कर रहे हैं? हम आपकी तस्बीह और तक़दीस में, तहमीद में ज़र्रा बराबर भी कोई जो है कमी नहीं होने देते। कदम कदम पर, लम्हा ब लम्हा और नफस नफस में हम आपकी हम्द व सना करते हैं। अल्लाह की ज़ात आली की तरफ से इरशाद आली हुआ, फरिश्तों तुम खिलाफत अर्जी के राज़ आए सरबस्ता से नावाकिफ हो, तुम इसलिए अभी आदम की तनकीस कर रहे हो। याद रखो, अगर तुम्हें आदम की काबिलियत और कबूलियत को देखना है, मैं तुम्हारे सामने एक पर्चा करता हूँ और चंद चीजों का इल्म सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को दिया गया और फिर वो इल्म जो है सामने रखकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से जो है फरिश्तों से सवाल किया गया, तो फरिश्तों ने उन इल्म की रोशनी में जवाब देने से जब माज़रत इख्तियार कर ली तो अल्लाह की ज़ात आली की तरफ से इरशाद आली हुआ, इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, ऐ फरिश्तों जिस बात को मैं जानता हूँ उस बात को तुम नहीं जानते।
अल्लाह सनम देगा। इसी तरह हमारा ये लड़कों का है, ये इस बेस पर कायम हुआ है। यहाँ उन लोगों में से बैठे हुए हैं, चरथावल और नगरे के लोग हैं कि उनके बच्चे चरथावल स्कूल में जब पढ़ने के लिए गए और जुमे की नमाज के लिए कहा गया तो उन्होंने कहा अपने बच्चों को चाहे नमाज पढ़वा लो या घर बिठा लो या अपने स्कूल बना लो। मेरे सामने आई कि जमीयत उलमा के खादिम होने की वजह से बात सामने आई। हमने कहा हम उनके पास शिकायत लेकर नहीं जाएंगे, इंशाअल्लाह हम ये कोशिश करेंगे ऐसा इदारा शुरू किया जाए जिसमें दोनों तालीम का माकूल इंतजाम हो। ये जामिया अल हिदाया जिसमें दीनी और कुरान शरीफ हिफ्ज़ तक और junior high school English medium के साथ इंतजाम है, दीनी माहौल में यह असरी तालीम का इंतजाम है। मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि इन इदारों से और सभी मदरसों से मोहब्बत करें। जो बच्चे हमारे मदरसों में जा रहे हैं वो जाएं, मगर जो वालिदैन सरपरस्त अपने बच्चों को स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं उनके लिए खुशखबरी है कि दोनों तालीम का दोनों मदरसों में इंग्लिश मीडियम के साथ अल्हम्दुलिल्लाह इंतजाम है। और मैं ये भी आपसे एक दरख्वास्त करूंगा कि कोई भी अच्छा काम अच्छे खर्चे के बगैर नहीं होता। दोनों इदारे बहुत मकबूल का ख्याल रखें, हमारी माए बहनें भी ख्याल रखें। आपसे भी दरख्वास्त है। वाक़ दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।
जामिया आयशा सिद्दीक़ा लिल बनात नगला राई में ख़त्म बुखारी शरीफ और सनद तक़सीम के उन्वान से प्रोग्राम आयोजित किया गया। ये प्रोग्राम जो बच्चियाँ यहाँ पर जामिया आयशा सिद्दीक़ा लिल बनात में तालीम हासिल करती हैं, जो बच्चियाँ आलिमियत से फ़ारिग होती हैं, उनके लिए ये प्रोग्राम किया जाता है। और इस बार जो प्रोग्राम हुआ है उसमें 61 बच्चियों ने, 61 छात्राओं ने आलिमियत से फ़रागत हासिल की है और उनकी इस फ़रागत के मौके पर अमरोहा से तशरीफ़ लाए जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अफ़ान साहब शेखुल हदीस जामा मस्जिद अमरोहा, उन्होंने बुखारी शरीफ का आखिरी सबक पढ़ाया और उन्होंने तालिबात को, मस्तूरात को, औरतों को उन्होंने तालीम के ऊपर जोर देते हुए कहा कि हमें अगर आगे बढ़ना है और हमारे घरों की और हमारे नस्लों को हमें सुधारना है, ठीक करना है, तो हमारी औरतों को तालीम के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। इसी मौके पर काफ़ी उलमा ने, जमीयत उलमा हिंद के अहम ज़िम्मेदारान और दारुल उलूम देवबंद और काफ़ी इलाकों से लोगों ने काफ़ी तादाद में शिरकत की और सदारत, प्रोग्राम की सदारत जामिया आयशतुल सिद्दीक़ा लिल बनात के सदर मोहतरम जनाब हज़रत हाफिज़ मोहम्मद फ़ुरक़ान असदी साहब ने इसकी सदारत फरमाई और आखिर में हज़रत मौलाना अब्दुल सत्तार साहब की दुआ पर प्रोग्राम का इख्तिताम हुआ।
मुजफ्फरनगर के जानसठ कस्बे में श्री ज्ञानेश्वर सेवा दल द्वारा निःशुल्क नेत्र जांच शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें 446 मरीजों की निःशुल्क जांच की गई।
मुजफ्फरनगर के जानसठ कस्बे की सामाजिक संस्था श्री ज्ञानेश्वर सेवा दल के द्वारा अपने संगठन से जुड़े स्वर्गीय विशंबर सिंह भड़ाना, स्वर्गीय भागचंद गोयल, स्वर्गीय नंद किशोर गर्ग की स्मृति में निःशुल्क नेत्र जांच शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें वरदान नेत्र चिकित्सालय गाजियाबाद के डॉक्टर की टीम के द्वारा 446 जरूरतमंद लोगों की आंखों की फ्री जांच की गई और मोतियाबिंद के लिए 138 मरीजों को चयनित कर ऑपरेशन हेतु गाजियाबाद ले जाया गया। इस अवसर पर बतौर मुख्य अतिथि उपस्थित जिला पंचायत अध्यक्ष वीरपाल निर्वाल व जानसठ नगर पंचायत चेयरमैन परवेंद्र भड़ाना ने उपस्थित जनमानस को संबोधित करते हुए कहा कि किसी की आंखों को ज्योति प्रदान करना सबसे बड़ा धर्म है। वरिष्ठ भाजपा नेता राजू अहलावत ने कहा कि मानवता की सेवा ही सच्ची सेवा है। कार्यक्रम के संचालक व संस्था के सचिव दीपेश कुमार गुप्ता एडवोकेट ने बताया कि संस्था का उद्देश्य नर सेवा ही नारायण सेवा है। इसी को दृष्टिगत रखते हुए संस्था सेवा भाव से लगी हुई है।
यह कार्यक्रम ज्ञानेश्वर सेवा दल जानसठ के सौजन्य से वरदान चिकित्सा नेत्र चिकित्सा केंद्र गाजियाबाद और उनके सहयोगी डॉक्टरों के माध्यम से जानसठ में कराया गया, ताकि जो लोगों को नेत्र हानि है, जिनको दृष्टि दोष है, जिनकी आंखों में मोतिया या उस तरीके का कोई समस्या है, उसके उपचार के लिए, जिसमें एक व्यक्ति के उपचार के लिए कम से कम 20 से 25 हज़ार का प्राइवेट स्तर पर खर्च आता है, तो लगभग 144 लोगों का चयन किया गया यहाँ से, और जिनका ऑपरेशन गाजियाबाद के वरदान हॉस्पिटल में होगा, जिनका आना जाना ले जाना सब निःशुल्क रहेगा। ज्ञानेश्वर सेवा दल की यह अभूतपूर्व योजना रही है और ये हर वर्ष यहाँ पर इस प्रकार के कार्यक्रम आयोजित करते हैं ताकि लोगों को ज्योति दे करके उनके जीवन में उजाला लाने का प्रयास ये लोग करते हैं। इसमें मुख्य रूप से जो प्रबंधक है वो अरविंद पाराशर जी हैं, आप दीपेश गुप्ता जी हैं उसके सचिव हैं, और जी आपके रेशु गोयल जी जो अध्यक्ष हैं, साथ ही साथ हमारे विकास गुप्ता जी जो यहाँ पर उपस्थित हैं।
सेवादल जानसठ, जो आज क्षेत्र की अग्रणी धार्मिक और सामाजिक संस्था है, आज परोपकारार्थ ये निःशुल्क नेत्र जांच शिविर आयोजित किया गया है, जिसमें वरदान नेत्र चिकित्सालय गाजियाबाद के सदस्यों ने, उनके डॉक्टर्स की टीम ने हमें योगदान किया। हमारा मकसद उद्देश्य एक ही है, नर सेवा नारायण सेवा। नारायण की सेवा के रूप में हम नर की सेवा करने के जो हैं इच्छुक हैं और उसी थीम पर उसी को अपना मकसद बनाते हुए संस्था काम कर रही है। मैं संस्था का सचिव होने के नाते जो भी जिम्मेदारी मिलती है उसको निर्वहन कर रहा हूँ। और आज 144 लोगों को हमने मोतियाबिंद के ऑपरेशन के लिए चयनित किया है, जिसमें से 25 मरीज आज निःशुल्क रूप से वरदान नेत्र चिकित्सालय गाजियाबाद भेजे गए हैं। उनका ऑपरेशन होगा और बारी बारी से क्रम एक सप्ताह तक चलता रहेगा। बड़ा मन को अनुभूति लगती है कि जब हम किसी की सेवा करते हैं, ज़रूरतमंद की, निसहाय की, और उसमें मुख्य रूप से आज जो योगदान दिया है वो हमारे नगर पंचायत के अध्यक्ष परवेंद्र भड़ाना जी ने अपने पिताजी स्वर्गीय बिशंबर सिंह भड़ाना जी की स्मृति में संस्था को सहयोग किया और साथ ही प्रदीप गर्ग एडवोकेट जो पूर्व अध्यक्ष हैं बार संघ जानसठ के और खतौली के उद्योगपति अखिलेश त्यागी जी और आलोक गोयल जी ने योगदान दिया। सभी सदस्यों का जो युवा साथी हैं, जो प्रबंधक हैं अरविंद पाराशर जी, निशांत काम्बोज जी, अंकित संगल जी, उन्हीं के साथ में कंधे से कंधा मिला के पूरी टीम रेशु गोयल जी के नेतृत्व में चल रही है। अध्यक्ष जी संस्था को बहुत सुंदर तरीके से चला रहे हैं और ज्ञानेश्वर महादेव की कृपा रही तो संस्था ऐसे ही निसहाय जरूरतमंद लोगों की सेवा करती रहेगी।
सहारनपुर के ननौता थाना क्षेत्र में चाकू से हमला कर 3 लोगों को घायल करने वाले 2 आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया।
सहारनपुर के ननौता थाना अध्यक्ष चंद्रसेन सैनी को बड़ी सफलता हाथ लगी है। मामला जनपद सहारनपुर के कस्बा ननौता के फल मंडी का है, जहां 4 मार्च को दोपहर 2 बजे सुभाष पुत्र रणजीत गांव तिलफरा के भतीजे व भाई पर जानलेवा हमले में चाकूबाजी व मारपीट की गई थी, जिसकी तहरीर दी गई थी, जिसमें 6 मार्च को थाना अध्यक्ष चंद्रसेन सैनी व वरिष्ठ उप निरीक्षक शीतल कुमार वर्मा और कांस्टेबल सुधीर कुमार सहित अन्य टीम ने मुखबिर की सटीक सूचना के मुताबिक सहगल होटल के सामने सड़क हाईवे से शुभम पुत्र संजीव उर्फ संजू निवासी गाँव बकलोली थाना ननौता जिला सहारनपुर व ध्रुव पुत्र संजय उर्फ टीनू गांव जड़ोदा पांडा थाना ननौता जनपद सहारनपुर को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से 2 चाकू बरामद किए हैं, जिन्हें पुलिस ने जेल भेज दिया।
भारतीय युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय चेयरमैन बनने पर डॉक्टर अनिल कुमार मीना ने राष्ट्रीय नेतृत्व का आभार व्यक्त किया।
भारतीय युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास में राजस्थान के डॉक्टर अनिल कुमार मीणा को भारतीय युवा कांग्रेस में RTI department का राष्ट्रीय चेयरमैन की जिम्मेदारी सौंपी गई है। बताया जाता है कि डॉक्टर अनिल कुमार मीणा को यह जिम्मेदारी संगठन के प्रति उनकी निष्ठा, समर्पण और कठिन परिश्रम से प्रभावित होकर राहुल गांधी, श्रीनिवास व राष्ट्रीय प्रभारी कृष्णा अल्लावरू के द्वारा सौंपी गई है। सूचना अधिकार अधिनियम 2005 जिसे कांग्रेस पार्टी लेकर आई थी, देश के लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार से सरकारी नीतियों व योजनाओं पर हुए खर्च की जानकारी जानने का अधिकार देती है। कांग्रेस पार्टी ने डॉक्टर अनिल कुमार मीणा को सरकार के द्वारा की गई लापरवाही व अनियमितताओं का पर्दाफाश करने के लिए राष्ट्रीय चेयरमैन की जिम्मेदारी सौंपी है। बताया जाता है कि डॉक्टर अनिल कुमार मीणा की राजनीतिक शुरुआत SNKP college Neemka थाना सीकर जिले राजस्थान से हुई थी। नयावास गांव से फिर वह जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली में NSUI की तरफ से महासचिव के उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़े। लंबे समय तक JNU NSUI unit के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष रहे। 2017 में डॉक्टर अनिल कुमार मीणा को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने NSUI के राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए राहुल गांधी जी के पास भेजा। 2019 में भारतीय युवा कांग्रेस सोशल मीडिया के राष्ट्रीय प्रभारी वैभव वालिया ने उन्हें दिल्ली प्रदेश सोशल मीडिया के कोऑर्डिनेटर की जिम्मेदारी सौंपी।
नमस्कार साथियों, मैं सबसे पहले भारतीय युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। साथ ही साथ भारतीय युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रभारी कृष्णा अल्लावारू जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने मुझ जैसे सामान्य परिवार से उठे हुए व्यक्ति को राष्ट्रीय चेयरमैन RTI department का बनाया है। मैं दिल से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। साथ ही साथ उन सभी युवा कार्यकर्ताओं को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने मुझ पर विश्वास रखते हुए मुझे मेरे साथ कदम से कदम मिलाकर साथ देने के लिए तैयार हैं। और कांग्रेस पार्टी को जो RTI का जो कानून लाया गया था, जिस मकसद और जिस सोच के लिए RTI का कानून लाया गया था कि सरकार से हम लोग जो पैसा देते हैं, टैक्स देते हैं, उसकी ये जिम्मेदारी है, वो सरकार से जान सकता है कि सरकार उनके बजट का इस्तेमाल कहाँ कर रही है, किस पॉलिसी में सरकार का कितना बजट है, कितना खर्च हुआ है, कहाँ उनकी योजनाओं में अनियमितताएं पाई गई हैं, ये सब हमको जानने का अधिकार है। कांग्रेस पार्टी इस कानून को लेके आई, इसका नुकसान भी सबसे ज्यादा कांग्रेस पार्टी को उठाना पड़ा है। और मुझे विश्वास है कि जो जिसके बल पर हमारा नुकसान हुआ है वही कानून हमें उठाकर लाएगा। RTI कानून जिसके माध्यम से कई सरकारें बदली हैं, ये कानून ऐसा कानून है जिससे सरकार की जहां जहां अनियमितताएं पाई गई हैं, जहां जहां भ्रष्टाचार हुए हैं, उन सब का पर्दाफाश इस कानून के माध्यम से हुआ है।
सहारनपुर की देहात कोतवाली पुलिस ने एक शातिर तस्कर को 120 ग्राम चरस व नाजायज चाकू के साथ गिरफ्तार कर लिया।
सहारनपुर के देहात कोतवाली पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी, जहां पुलिस ने शातिर अभियुक्त के कब्जे से 120 ग्राम चरस व एक नाजायज चाकू बरामद किया है। सहारनपुर के देहात कोतवाली प्रभारी विनीत मलिक ने अपनी टीम के साथ मिलकर सहारनपुर के देहात कोतवाली प्रभारी विनीत मलिक के नेतृत्व में पुलिस टीम ने चिलकाना रोड से चेकिंग के दौरान एक अभियुक्त वाजिद पुत्र याकूब निवासी रहमानी चौक गली नंबर 9 थाना कोतवाली देहात जनपद सहारनपुर को चेकिंग के दौरान गिरफ्तार कर लिया, जिसके कब्जे से पुलिस ने 100 ग्राम से पुलिस ने 120 ग्राम चरस व एक नाजायज चाकू बरामद किया।
और आज के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे कुछ और नई खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।